प्रिय दोस्तों, नमस्ते। इस वीडियो में आप सीखेंगे कि Retailer विजिट के दौरान डिस्ट्रीब्यूटर FSE को FSE ऐप में अपने टास्क कंप्लीट करने से पहले कैसे QR कोड स्कैन करना है। Retailer विजिट के समय FSE को FSE ऐप में QR कोड स्कैन करना है। सबसे पहले FSE ऐप में लॉगिन करें, एक्टिविटी सिलेक्ट करें और फिर Retailer सिलेक्ट करें। Retailer से उनके Jio POS ऐप में QR कोड जनरेट करने को कहें। Retailer द्वारा उनके Jio POS ऐप में जनरेट किया गया QR कोड स्कैन करें। QR कोड स्कैन करने के बाद Retailer आउटलेट पर आपकी एक्टिविटी पूरी करें। आइए अब स्टेप्स को डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले FSE ऐप में लॉगिन करें और बॉटम पैनल में Retailer आइकन पर क्लिक करें। अब आपको जो एक्टिविटी करनी है वो सिलेक्ट करें, जैसे कि सेल्स। अब आपको मैप किए हुए Retailer की लिस्ट दिखेगी। इस लिस्ट में Retailer को सिलेक्ट या सर्च करें। अब स्कैन QR कोड का विकल्प चुनें। यदि आप Retailer आउटलेट में मौजूद नहीं हैं, तो not a retailer store select करें। FSE ऐप में QR कोड स्कैनर खुलेगा। साथ ही Retailer को उनके Jio POS Plus ऐप में QR कोड जनरेट करने के लिए रिक्वेस्ट करें। Retailer की Jio POS ऐप में जनरेट हुआ QR कोड अपनी FSE ऐप से स्कैन करें। याद रहे, आपको 30 सेकंड के भीतर QR कोड स्कैन करना है। QR कोड सफलतापूर्वक स्कैन करने पर आपको QR कोड वेरिफिकेशन सक्सेसफुल ये मैसेज दिखेगा। अब आप अपनी एक्टिविटी पूरी कर सकते हैं। QR कोड स्कैनिंग इन सब एक्टिविटीज के लिए अनिवार्य है। पहला, सेल्स, दूसरा, पेमेंट्स, तीसरा, हैंडशेक और चौथा, कमिटमेंट। कृपया ध्यान दें कि यदि FSE स्टोर पर कई एक्टिविटीज कर रहा है तो बाद की एक्टिविटीज पर QR कोड के वेरिफिकेशन की आवश्यकता नहीं है। QR कोड स्कैनिंग के दौरान ये एक्सेप्शन सिनेरियोज आ सकते हैं। QR code has expired, please try again का मतलब है आपने QR कोड स्कैन करने के लिए 30 सेकंड से अधिक का समय लिया है। अब आपको नया QR कोड जनरेट करके 30 सेकंड के अंदर स्कैन करना है। Invalid QR code, please try again का मतलब है आपने गलत QR कोड स्कैन किया है। सही QR कोड स्कैन करें। ये सुनिश्चित करें कि FSE प्रत्येक Retailer विजिट के दौरान QR कोड स्कैन करने के बाद ही अपनी एक्टिविटी कंप्लीट करें, जैसे इस वीडियो में दिखाया गया है। धन्यवाद।